ओटीटी पर कंटेंट की बहार है। ओटीटी पर ही इस हफ़्ते अमेज़न प्राइम वीडियो पर एक वेब सीरीज़ रिलीज़ हुई है, जिसका नाम है poacher. Poacher web series की कहानी कुछ ऐसी दिखाती है, जिसमें अक्सर मनोरंजन की दुनिया में अनदेखा सा किया जाता है। poacher सीरीज़ काफ़ी चर्चा में है, इसकी वजह से इसकी को प्रोड्यूसर alia bhatt भी चर्चा में आ गई हैं। लेकिन poacher सीरीज़ को देखने के बाद सारा माजरा समझ आ जाता है कि आलिया ने इस फ़िल्म के साथ जुड़ने को आखिर क्यों मंजूरी दी थी। ये एक बेहतरीन क्राइम ड्रामा सीरीज़ है जो सच्ची घटनाओं पर आधारित है। इस वेब सीरीज़ को देखने के बाद यही लगता है कि इस तरह के कंटेंट की भारतीय ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को सख्त ज़रूरत है। poacher web series की कहानी हाथियों के शिकार की है। किस तरह से उनके दांतों के लिए उनका शिकार किया जाता है। जब इस बात की पड़ताल की जाती है तो हाथियों के शिकार कौन कर रहा है, किस तरह किया जा रहा है और दांत कहाँ जाते हैं, तो बात बहुत दूर तक जाती है। हाथी दांत के शिकार की घटनाओं की जाँच करने वाली फॉरेस्ट ऑफिसर जब इसकी तह तक जाती है तो समझ आता है कि तार बहुत ऊपर तक है, कहानी बहुत दिलचस्प मोड़ ले लेती है और कई सारे रोमांच और गुस्सा पैदा करने वाले सीन भी इसमें आते हैं। वेब सीरीज में कलाकारों की एक्टिंग भी बेहद शानदार है। poacher web series के क्रिएटर रिची मेहता हैं। रिची मेहता वो शख्स हैं जिन्होंने पहले नेटफ्लिक्स के लिए दिल्ली क्राइम बनाया हुआ है और इसे खूब पसंद भी किया गया है। एक बार फिर से उन्होंने ऐसा ही विषय चुना है जिसे हम अक्सर अखबारों में या सुर्खियों में नजरअंदाज कर देते हैं, जिसके बारे में सोचने के लिए हमारी भागदौड़ भरी जिंदगी में बहुत ही मामूली समय होता है। लेकिन रिची ने इस कहानी को मजबूती के साथ पेश किया है। poacher web series को कुछ इस तरह बनाया गया है कि आठ एपिसोड में ये वेब सीरीज कहीं थकती नहीं है और इसे देखने के बाद रोमांच लगातार बना रहता है।